Aaj ke is video me hum log Aadhar card se phonepe account create करना सीखेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है और आप फ़ोनपे यूज करना चाहते हैं तो आप Aadhar card Se Phonepe account create कर सकते हैं, जिसका कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपके मोबाइल में पहले से फ़ोनपे इंस्टॉल है तो आपको इसे अनइंस्टॉल करना होगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से Aadhar UPI Phonepe को इंस्टॉल करना होगा। फ़ोनपे इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन करेंगे और अपना मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है। यहाँ हमें ऐड बैंक अकाउंट का एक ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है और अपना बैंक अकाउंट को ऐड करना है। आपका अकाउंट जिस भी बैंक अकाउंट में है उसे आप ऐड करेंगे। हमारा बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो गया है। अब हम अपना यूपीआई पिन क्रिएट करेंगे। इसके लिए सेट पिन पर क्लिक करेंगे। यहाँ हमें यूपीआई पिन क्रिएट करने का दो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला एटीएम कार्ड और दूसरा आधार कार्ड। Aadhar Card se UPI pin create करने का ऑप्शन अभी सभी बैंक में नहीं आया है। किस किस बैंक में आया है इसे चेक करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करेंगे। इस लिस्ट में जितने भी बैंक है आप इन सभी बैंक में Aadhar Card se UPI pin create कर सकते हैं और इसके अलावा जितने भी बैंक है उसमें अभी आधार यूपीआई का ऑप्शन नहीं आया है। अगर आपका बैंक अकाउंट इस लिस्ट में नहीं है तो आपको वेट करना होगा। कुछ दिन के बाद आपके बैंक अकाउंट में भी आधार यूपीआई का ऑप्शन आ जाएगा। हम यहाँ Aadhar Card se UPI pin create करना चाहते हैं, इसलिए ऑथेंटिकेट यूजिंग आधार नंबर पर क्लिक करेंगे। आपके बैंक अकाउंट और आधार कार्ड में सेम मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप Aadhar Card se UPI pin create कर पाएंगे। यहाँ आपको एक्सेप्ट एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस होगा। इसमें अपना आधार कार्ड का फर्स्ट छः डिजिट को फिल करना है। उसके बाद प्रोसीड, आप इसे अलाउ करेंगे। आपके Aadhar card link mobile number पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ फिल करना है। उसके बाद नेक्स्ट, आपके bank account link mobile number पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ फिल करना है। उसके बाद नेक्स्ट, अब आप एक स्ट्रॉन्ग यूपीआई पिन क्रिएट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, आप जो यूपीआई पिन क्रिएट करना चाहते हैं उसे दोबारा से फिल करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, हमारा यूपीआई पिन सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है। अब इस यूपीआई पिन का यूज करके हम कहीं भी पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं।